हलो फ्रेंड्स मैं हूँ राजीव आज देखेंगे कैसे अगर विंडोस में आपका कुछ भी फाइल, फोल्डर, टाक्स बर कुछ भी नहीं देख रहा है सिर्फ ऐसा ब्लैंक स्कीन देख रहा है डेक्स्टॉप का राइट किलिक भी नहीं काम कर रहा है तो कैसे आपको फिक् कि इसमें माउस नहीं काम कर रहा है कुछ भी नहीं काम करेगा तो कॉंट्रोल, सीप्ट और एक साथ दबाईए उसके बाद ऐसा टाक्स मैनेजर ओपेन हो जाएगा उसके अंदर आपको फाइल में जाना है ठीक है फाइल में जाने के बाद न्यू टाक्स रान इसमें क्लिक करना है उसके बाद आपको ब्राउजर में जाना है तो पहले से देख लेजिए कॉंप्टर में आईए एक दुम उसके बाद सी ड्राइब में आईए उसके बाद विंडोस में तो इसमें आने के बाद आपको क्या करना है ई दबाईए एक बाद दबाईए देखिए एक बा के अगर डॉबल क्लिक कीजिए नहीं तो ओपन कीजिए ऐसा आ जाएगा ऐसा फुल लिंक उसके बाद देखिए अभी पुरा का पुरा आ गया टाक्स बार भी आ गया डेक्स्टप का फुल लाइड भी आ गया राइट क्लिक भी हो रहा है अगर आपको एप वीडियो फुरा भी आच्छा लगा तो प्लीज लाइक कर दीजिए और आपको ऐसा टेकनिकल वीडियो चाहिए तो चैन